आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ का चैप्टर नंबर फोर ऊष्मा। इस वीडियो में हम Part 3 कवर करेंगे। अब हम बढ़ते हैं बेटा अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आपको अपनी स्क्रीन पे बहुत सारी वस्तुएं दिख रही होंगी। ये सभी वस्तुएं बेटा धातु से बनी है। किसकी बनी है? धातु से। ये जो लोहे की कील है या फिर कैंची है, चाबियां हैं, अंगूठी हैं और ये जो चम्मच है, ये सभी चीजें किसकी बनी है? धातु की बनी है। तो अब हम पढ़ते हैं ऊष्मा के चालक के बारे में। बच्चों, जो पदार्थ ऊष्मा को अपने से होकर जाने देता है उन्हें हम कहते हैं ऊष्मा का चालक। मतलब कि ये सभी पदार्थ जो हैं ये ऊष्मा को अपने से होकर जाने देंगे, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं? ऊष्मा का चालक। उदाहरण है आयरन, मतलब लोहा, या फिर कॉपर जिसे हम तांबा भी कहते हैं। अब हम एक उदाहरण द्वारा इसे समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि जो चम्मच है इसको हम गैस के ऊपर रखते हैं, तो क्या होगा? जो चम्मच है वो धीरे-धीरे गर्म होगी और जो आपने एक सिरा इसका पकड़ रखा है वो भी आपको गरम-गरम महसूस होगा। तो क्या हुआ? जो ऊष्मा है वो एक सिरे से दूसरे सिरे तक आ गई, तो इसे हम क्या कहेंगे? ऊष्मा का चालक। ऐसे ही बेटा ये जो लोहे की कील है, अगर हम इसे आग के ऊपर रखेंगे तो ये एक सिरे से दूसरे सिरे तक गर्म हो जाएगी। ऐसी चीजों को हम कहते हैं ऊष्मा का चालक। अब आगे बढ़ते हैं। ये जो उदाहरण है बेटा, ये सभी उदाहरण है ऊष्मा के कुचालक के। जो पदार्थ ऊष्मा को अपने से होकर नहीं जाने देते उन्हें हम कहते हैं ऊष्मा का कुचालक। आइए अब हम इनके बारे में जानें। मान लीजिए बेटा जैसे ये लकड़ी है, अगर मैं लकड़ी को एक सिरे से जलाऊंगी और दूसरे सिरे से मैं इस लकड़ी को पकड़ लेती हूँ तो क्या मुझे गरम-गरम लगेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि जो लकड़ी है वो ऊष्मा को अपने से होकर नहीं जाने दे रही है। लकड़ी का एक सिरा जलता रहेगा और दूसरे सिरे तक हमें कोई गरम-गरम महसूस नहीं होगा। ऐसे ही बेटा ये जो बुक है किसकी बनी है? किताब जो होती है वो पेजों से बनी है, पेपर से बनी है, है ना?
तो जो पेपर है, अगर हम उसे जलाएँगे तो पेपर का एक सिरा जलता रहेगा, लेकिन हमें दूसरे सिरे पर ऊष्मा महसूस नहीं होगी। तो जो प्लास्टिक है, लकड़ी है, ऊन है या जो पेपर है, ये सब क्या है? ऊष्मारोधी हैं, ऊष्मा के कुचालक हैं। तो कुचालकों को हम ऊष्मारोधी भी कहते हैं। इनका उदाहरण है जल, वायु, प्लास्टिक और लकड़ी। आपने देखा होगा कि जल जो है अपने से ऊष्मा को नहीं आने जाने देता है, तो उसको हम कहते हैं ऊष्मा का कुचालक। ऐसे ही हवा क्या है? ऊष्मा का कुचालक है। मान लीजिए मेरे पास एक प्लास्टिक का बहुत बड़ा पाइप है। अब मैं उस पाइप को अगर गर्म करती हूँ तो आप देखेंगे उसका एक सिरा तो पिघलता रहेगा और जो दूसरा सिरा है वो मुझे गर्म नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक जो है वो ऊष्मा का कुचालक होता है। I hope आप सभी बच्चों को अच्छे से समझ आ गया होगा कि कौन सी वस्तुएँ ऊष्मा का कुचालक होती हैं और कौन सी वस्तुएँ ऊष्मा का चालक होती हैं। अब हम बेटा एक एक्टिविटी कर लेते हैं यहाँ पे। क्या आप बच्चे मुझे बता सकते हैं इनमें से कौन सी वस्तुएँ ऊष्मा का चालक हैं और कौन सी कुचालक हैं? तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस बॉल की। ये बॉल किसकी बनी है? प्लास्टिक की बनी है। तो ये क्या है? ऊष्मा का कुचालक है। जितने भी कुचालक हैं उनको हम क्रॉस से दिखाएँगे और जो सुचालक हैं या फिर जो चालक हैं उनको हम टिक से दिखाएँगे। ये जो टी शर्ट है बेटा, ये कपड़े से बनी है। किससे बनी है? कपड़े से। तो ये क्या होगा? ऊष्मा का कुचालक। अब ये जो लोहे की कढ़ाई है, इसको आप अग्नि पे अगर रखोगे तो क्या ये कढ़ाई गर्म होगी पूरी? हाँ, बिल्कुल गर्म होगी। और जो इसके हैंडल हैं ये भी गर्म होंगे? हाँ, ये भी जरूर गर्म होंगे। तो ये क्या हुआ? ऊष्मा का चालक हुआ। Very good. तो अब हम और एग्जाम्पल करते हैं। ये जो प्लास्टिक की चप्पलें हैं बेटा, ये क्या है? कुचालक है। और ये जो प्लास्टिक का पाइप है ये भी कुचालक है। अब हम बात करते हैं सोने और चांदी की। जो सोना और चांदी है ये क्या है? धातु है। अगर हम इसको गर्म करेंगे तो इसका दूसरा सिरा भी गर्म हो जाएगा, तो इसलिए क्या है ये? ऊष्मा का चालक है। ऐसे ही ये लोहे की जो कैन है ये भी क्या है? ऊष्मा का चालक। अब क्या आप बता सकते हैं ये जो रबर के गुब्बारे हैं ये क्या है? तो बेटा ये ऊष्मा के कुचालक हैं। I hope सभी बच्चे ने ये अच्छे से किया होगा और अब आपको और अच्छे से समझ आ गया होगा कि चालक और कुचालक होते क्या हैं। अगला टॉपिक है हमारा बेटा संवहन।
तो आइए अब हम जानते हैं कि संवहन क्या होता है। बच्चों, जब जल को गर्म करते हैं तो ज्वाला के आसपास का जल गर्म हो जाता है। इस बर्तन में आप देख सकते हैं पानी है और हम पानी को क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं। तो क्या होगा, जो इस आग के पास जो पानी है वो पहले गर्म होगा, है ना, और जो गर्म जल है वो ऊपर की ओर उठ जाएगा। क्या होगा, ऊपर की ओर आ जाएगा। इससे क्या होगा, गर्म जल के आसपास जो ठंडा जल था, ठंडा जल नीचे आ जाएगा और गर्म जल ऊपर चला जाएगा। फिर जो ठंडा जल है वो भी गर्म हो जाएगा और यह प्रक्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि सारा का सारा पानी गर्म ना हो जाए। यही प्रक्रिया है बेटा संवहन। जो तरल पदार्थ हैं उनमें ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन विधि द्वारा होता है। कैसे, मैं फिर से एक बार आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। मान लीजिए हमने एक पतीले में पानी लिया, तो जो पानी सबसे नीचे है वो पहले गर्म होगा और गर्म होकर ऊपर उठ जाएगा और जो ऊपर पानी था वो नीचे की ओर चला जाएगा। अब जो पानी नीचे गया हमारा ठंडा, वो भी तो गर्म होगा और वो गर्म पानी फिर से ऊपर आ जाएगा। यह प्रक्रिया बार-बार चलती रहेगी जब तक पूरा का पूरा पानी अच्छे से गर्म नहीं हो जाता। तो बच्चों, जितने भी तरल पदार्थ हैं उनमें ऊष्मा का स्थानांतरण जो है वो संवहन विधि द्वारा होता है।